दोस्तों नमस्कार। आज हम श्वास संबंधित रोगों के लिए एक आयुर्वेदिक औषधि की जानकारी लेकर आए हैं। इस दवा का नाम है श्वास कुठार रस। वैसे तो इसे सभी कंपनियां बनाती हैं। यह एक आयुर्वेदिक औषधि है जो मुख्य रूप से खांसी, दमा, श्वास रोग, ब्रोंकाइटिस, स्वाइन फ्लू और सांस लेने में दिक्कत जैसी तकलीफ़ों में यह दवा इलाज करती है। यह फेफड़ों में जमे हुए कफ को निकालती है, उनकी कार्यक्षमता को बढ़ाकर नई ऊर्जा प्रदान करती है। इसके प्रयोग से फेफड़ों से संबंधित सभी परेशानियां दूर होती हैं। इस दवा में घटक द्रव्यों की बात करें तो इसमें शुद्ध पारद भस्म, गंधक भस्म, शुद्ध वत्सनाभ, सुहागे का फूल, काली मिर्च, मैनसिल आदि औषधियों का मिश्रण होता है। दोस्तों, यह निमोनिया में बहुत अच्छा काम करती है। श्वास रोगों के अलावा यह दवा सिन्नपात, मूर्छा, अपस्मार, बेहोशी, आधा सीसी का दर्द, वात और कफ के कारण पैदा हुआ सिरदर्द, जुकाम और ग्यारह प्रकार के क्षय रोग, स्वर भेद आदि में यह औषधि बहुत ही अच्छा काम करती है। वृद्धावस्था के कारण सांस फूलना, घबराहट, सांस का तेज चलना, आंखों के आगे अंधेरा छाना, इन सभी लक्षणों में श्वास कुठार रस का महत्वपूर्ण योगदान है। दोस्तों, अगर किसी भी रोगी को बताई गई परेशानियों में से कोई भी परेशानी है तो इस दवा का सेवन किया जा सकता है। तो बात करते हैं इसके डोज के बारे में। इस दवा की एक से दो गोली गुनगुने जल या शहद के साथ लेकर बाद में गुनगुना दूध पिएं। दवा डोज से अधिक मात्रा में कभी भी यूज़ ना करें या फिर किसी भी आयुर्वेदाचार्य की सलाह पर इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की जानकारी। एक नई जानकारी लेकर फिर फिर हाजिर होते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।